This is Himanshu. आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे, जी हाँ, NLC की तरफ से यहाँ पे Pharmacist की लगभग लगभग 14 वैकेंसी फ्रेशर कैंडिडेट के लिए क्या कुछ नोटिफिकेशन है, बात करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। नेक्स्ट बात करेंगे, जी हाँ, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं 28 गवर्नमेंट की परमानेंट जॉब Pharmacist की अंडमान निकोबार में क्या कुछ नोटिफिकेशन है, इन दोनों वैकेंसी को कवर करेंगे इस वीडियो लेक्चर में। सबसे पहले आपको NLC India Limited की यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और जैसे ही आप रिक्वायरमेंट में करियर में यहाँ पे ट्रेनी और अप्रेंटिस पे क्लिक करेंगे, पहला नोटिफिकेशन एडवर्टीजमेंट आप देख पा रहे हैं 12/1/2024 का। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके सामने खुला हुआ नजर आ रहा है। देखिए ये जो वैकेंसी रहने वाली है जिसमें कि Pharmacist के 14 पोस्ट है ना, वन फोर फोर्टीन पोस्ट जो है वो रहने वाले हैं। ये बेसिकली उन सभी कैंडिडेट के लिए है जो 2019 में, 20 में, 21 में, 22 में या फिर 23 में पास आउट है। मीनवाइल अगर मान के चले तो ये जो वैकेंसी है वो फ्रेशर कैंडिडेट के लिए है, जो भी फार्मेसी के फ्रेशर कैंडिडेट है। ये वैकेंसी बेसिकली अप्रेंटिस और ट्रेनिंग की वैकेंसी रहने वाली है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नोटिफिकेशन में पहले लिखा हुआ है ग्रेजुएट अप्रेंटिस, है ना। जैसे ही ग्रेजुएट अप्रेंटिस में आप 90 नंबर पे देखेंगे फार्मेसी के 14 वैकेंसी जो रह रखी है। यहाँ पे मंथली आपका स्टाइपेंड जो है वो पंद्रह हज़ार अट्ठाईस रुपये रहने वाला है और ये जो बेसिकली ड्यूरेशन पीरियड है वो ओनली फॉर 1 ईयर का है। ध्यान दें ये क्या है, ट्रेनिंग और अप्रेंटिस की वैकेंसी है जिसमें कि 1 ईयर का आपका ट्रेनिंग पीरियड जो है वो रहने वाला है। अब बात आती है सर मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे देखिए फार्मेसी वालों के लिए क्या मांग रहे हैं, for pharmacy candidate B pharma वाले कैंडिडेट है ना, जितने भी बी Pharma Fresher कैंडिडेट है वो यहाँ पे एलिजिबल है। अब कौन-कौन एलिजिबल है, जिन्होंने बी फार्मेसी 2019, 20, 21, 22 या फिर 23 में पास आउट किया, यानी कि फ्रेशर कैंडिडेट जितने भी है वो यहाँ पे एलिजिबल हो सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पे देखिए बाकी सारा सब कुछ लिखा हुआ है। मेथड ऑफ सिलेक्शन किस हिसाब से होगा, मतलब जितने आपके डिग्री और डिप्लोमा में परसेंटेज आए हैं उस हिसाब से आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। उसके बाद में आपको वॉक इन इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा या फिर आपका सिलेक्शन जो है वो होगा। ठीक है, एप्लीकेशन प्रोसेस क्या रहेगा, तो देखिए आपको यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट NLC India dot in पे जाना है, फिर करियर्स पे जाना है, करियर्स पे आपको ट्रेनिंग और अप्रेंटिस सेलेक्ट करना है जैसे कि मैंने किया। इसके एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो 18/1/2024 से स्टार्ट होंगे, आज 14 है, 18/1/2024 से स्टार्ट होंगे और 31/1/2024 इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। जैसे ही आप एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट करेंगे उसका आपको एक प्रिंट लेना है, उसके बाद में आपको इस पते पर उसको भेज देना है। पते में भेजने के पहले पहले आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट साथ में भेजने हैं वो सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। ये सर्टिफिकेट, डिग्री सर्टिफिकेट सब कुछ आपको यहाँ पे साथ में भेजना पड़ेगा। उसके बाद में आप जो है वो सेलेक्ट होंगे। ठीक है जी, तो इसकी ऑफिशियल PDF, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से मिल जाएगा। इस हिसाब से आपको यहाँ पे अप्लाई करना रहेगा। जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है, फ्रेशर बी फार्म कैंडिडेट जो है वो वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अब काफ़ी स्टूडेंट के मन में सवाल होगा कि सर ये ट्रेनिंग और अप्रेंटिस की वैकेंसी है तो क्या एक साल के लिए है? जी हाँ, ये एक साल के लिए ही होती है, बट जी हाँ आपको एनसीएल है ना, government of India enterprise company का experience as a pharmacist future wise बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है, स्पेशली जो कैंडिडेट आ, मतलब कि फ्रेशर है, ठीक है जी। नेक्स्ट बात करते हैं, देखिए परमानेंट वैकेंसी का नोटिफिकेशन है अंडमान निकोबार की तरफ से, एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से Pharmacist का वैकेंसी का नोटिफिकेशन है ग्रेड थर्ड। टोटल मिला के आप देखेंगे 28 वैकेंसी जो है वो आपकी रहने वाली है। सर ये वैकेंसी का नोटिफिकेशन जो है वो किन किन के लिए है, क्या एज लिमिट है? तो जी हाँ, 18 से लेकर 38 साल जो है इसकी एज लिमिट रहने वाली है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की मैं बात करूँ तो जी हाँ, डी फार्मा और बी फार्मा दोनों ही स्टूडेंट जो है वो यहाँ पे एलिजिबल है। आप एक रजिस्टर्ड Pharmacist होने अनिवार्य है। अब बात आती है सर ये जो वैकेंसी है ये क्या कुछ एग्जामिनेशन से होगा? तो जी हाँ, इसमें भी एग्जाम होगा आपका, जिसमें कि आप देख पा रहे हैं जनरल अवेयरनेस, जनरल साइंस और नेक्स्ट जो है आपका Pharmacist ग्रेड का रहेगा। सिलेबस आपको यहाँ पे दे रखा है। अब बात आती है सर इसको कैसे कुछ प्रिपेयर करना है, आप सभी जानते हैं हमने हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे सभी Pharmacist एग्जामिनेशन के लिए एक टेस्ट सीरीज चला के रखी है। अगर जो भी इंटरेस्टेड स्टूडेंट है जो Pharmacist एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं वो उस टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में है और आने वाले समय में उसी जगह आपको जो है स्टडी मटेरियल और कोर्स रिगार्डिंग कंटेंट भी मिलने वाला है। बात आती है सर कैसे कुछ अप्लाई करना है, तो जी हाँ, दस एक दो हज़ार चौबीस से इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट है और इकतीस एक जो है इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। अब सबसे बड़ा सवाल कि सर यहाँ पे सभी कैंडिडेट एलिजिबल है या फिर अंडमान निकोबार वाले, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, देखिए ये जो नोटिफिकेशन जैसे आप यहाँ पे जाएंगे इसकी Apply Link जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यहाँ पे अप्लाई करने के समय आपको पता चल जाएगा कि यह वैकेंसी जो है ओनली फॉर अंडमान निकोबार के जो कैंडिडेट है उनके लिए ही रहने वाली है, ठीक है जी। नेक्स्ट हम बात करेंगे सर और कौन-कौन सी वैकेंसी का नोटिफिकेशन चालू है, तो कल ही हमने बात की डीएसएसबी की बम्पर वैकेंसी 318 आ चुकी है। ये वीडियो के बाद इधर की तरफ आपको इसको वीडियो मिल जाएगा फुल, आप बात चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट काफी सारे स्टूडेंट जो नए जुड़े उनको पता नहीं है, देखिए यहाँ पे सेंटर Pharmacist रजिस्ट्रेशन नंबर को लेकर अभी जो रिसेंटली टॉपिक चल रहा है वो आप चेक कर पा रहे हैं। ये सारी वैकेंसी अपडेट भी आपको हमारी वेबसाइट pharmaaffinity पे मिल जाएगी। कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching.